नमस्कार दोफ्तों मैं संदीब स्वागत है आप सभी का आपके अपने सक्सेस्टों यूटूब चैनल में दोफ्तों बीए बीए सी बीको सेशन दोहजार बीस एक्जाम की प्रिप्रेशन इस चैनल के माध्यम से सुरू हो चुकी है पिछली वीडियो मैंने आप लोगों को डीटेल में बताया है जो चात्र इस वीडियो को पहली बार देख रहे हैं वह वीडियो का पार्ट जरूर देखें उसमें मैंने बताया कि किन चात्रों की प्रिपेसर इस चैनल पर कराई जाएगी और कैसे कोश्चन आते हैं क्या है और इस बार आनलाइन एक्जाम होंगे आफ लाइन होंगे क्या कुछ है साई जानकरी मैंने पिछले बीडियो मताई इस लिए इस बीडियो को देखने के बात उस बीडियो को जरूर देखेगा तो आज किस बीडियो में हम बात करने वाले हैं बीए माडल पेपर 2020-21 तो यह जो बीडियो है वो बीडियो के लिए जो एक्जाम के लिए पूरी तरह आप सभी के helpful है तो इस वीडियो में एक-एक कोश्चन हम बताएंगे और इसका answer भी बताएंगे जो एक्जाम के लिए आपके लिए helpful होने वारे है तो वीडियो में पूरी तरह बने रहीए गा और मैं आपको यह भी बता दूं से बीकॉम यानि कि मौर्णिंग और यूनिंग में दोनों की क्लासेश चलेंगी ध्यान दीजिएगा जो क्लासेश का समय है वो मौर्णिंग में है और यूनिंग दोनों में है ठीक है 9 से 10 के करीब वीडियो आ जाएगी और साम को भी इसी तरह 7 से 8 के पीच वीडियो लग सके तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं कौन से कुश्चन है किस प्रकार की पूछेगे देखते हैं तो दोस्तों आज की जो स्रीज है उसमें जो क्वैश्चन है वो हिस्टरी यानि इतिहास के हैं तो आज कि जो स्ट्रीच है वो टू नमबर है कल पहली थी और आप लोगों को मैं बताने वाला हूं और मैं आपको यह ब झा चाहिए आपको मिल जाएंगी अमेर कुस्त्तरो अफ्री思 रउन बरने और दीनम्बर है तो इसी तरह के आपको एक्जाम में कपोश्छंच सब्सक्राइब क मिला है जहां पर 40 सिलेक्ट करना होगा अगर और और सेड़ी सिपुल पर अगर में आक्मन करनेवाला परथर्थम तुर्थ आक्मनकली कारी कौन था मैं आपको बता दोस्तों अगर कोई वर्ड टाइप करने में मिश्टेक हो गया होगा गलती से तो वह आप उसे इग्नोर कर दीजेगा मैं फिराल उसे बता दूंगे कोई टाइप करने में एक दूवर्ड दरोदर हो सकते हैं तो जो भारत में आक्रमण करने वाला प्रथम तुर्क आक्रमण कारी था वो था सुतक्तगीन ध्यान दीजेगा इंप्वार्टन कोईशन है ओके अगले कोईशन के बढ़ते हैं अगला कोईशन कह रहा है कि निम्ड में से किसको फार्सी का होमर कहा गया है फिर दौसी को अमे अगला कोईशन है कि मुहम्मद बिन तुगलक के सासनकार में भारत में आने वाला विदेशी यत्ति था नमबर एक है पायस और बी नमबर है इब्न वतता और सी नमबर है निकोल कॉंटी और डी नमबर है अब्दुर्जाक थोड़ा जो नाम है आप लोगों को देखने में टप लें टप लग रहे होंगे क्योंकि पुराने नाम है तो होते ही है तो इसमें मुहम्मद बिन तुगलक के सासनकार में भारत में आने वाला विदेशी यात्री जो था उसका नाम है इसको राइट एंसर हो जाएगा बी नमबर इब्न वततता ठीक है इब्न वततता है अगला कुश्यन करे दा कि मद्यकालीन भारत में इतिहास सामैनिताया किस भासा में लिखा गया बहुत इंपर्टन कोश्चन ध्यान समझ withstand away तुर्की में उर्दू में तो राइट हैंसर कोश्चन का हो जाएगा तुरकी में लिखा गया था नाम्पारत कि रश्चन पर इस इतिहास कार्ड ने की आपसन मिल जाएंगे अलबुर्णी, B नमबर अमीर हसन, C नमबर है अबुल हसन, D नमबर है अमीर खुसरो तो इस question को जो right answer हो जाएगा तारीक A हिंद नाम पुष्तक की जो रचना कि इतिहास कार्ड ने की उसका नाम है अमीर हसन, B नमबर right answer हो जाएगा अगले question की बात करते है मिन्हाज, सिराज ने अपने ग्रंथ तबकाते A नासीरी को समर्पित किया नमबर आपसन मिल जाएगा किसको किया तो वो है रजिया सुल्तान को बल्बन को, इल्ततुमिस को और नशीरुद्दीन को तो इस question का जो right answer हो जाएगा दो तो वो हो जाएगा बल्बन ध्यान दीजिएगा बल्बन को समपाता ठीक है अगले question क्यों बढ़ते हैं अगले question यह कह रहा कि अमीर कुसरो की अनुसार सतरंच का खेल अविस्क्रत किया गया था नमबर एक है भारत में अरब में तुर्की में फ्रांस में तो जो इस question का right answer हो जाएगा यानि कि अमीर कुसरो के अनुसार सतरंच का खेल आज समिक्रत किया गया था वो भारत में किया गया था इसलिए right answer question का हो जाएगा इस नमबर तभी question तो टॉप लेबल के है जब next series start होगी जब बहुत सारे चाथ जुड़ जाएगे तो इसमें मैं पूरी एक details से यानि कि एक sequence wise मैं series बनाऊंगा क्योंकि अभी बहुत सारे अभी जल्द series start हो रही है यानि कि जो classes है तो इसमें बहुत सारे चाथ भी attend नहीं हो पा रहे हैं क्योंकि अभी किसी को मालूम नहीं तो धीरे दीरे सभी attend यानि कि attend हो ने लगेंगे आने लगेंगे देखने लगेंगे तो उसमें क्या होगा ना बहुत सारे चाथ रहेंगे जैन बिद्यानों से घनिष्ट था तो आपसन एक मिल जाएगा लाओ दिन खेल जी मुहम्मद बिन तुगलक बल्बन कुद्बुद्दीन राइट एंसर इस कोईश्टन का हो जाएगा मुहम्मद बिन तुगलक ओके अगला कोईश्टन कर रहा है कि नेम लिखित में से किस ग् आपकाते नासीरी इस को जाएगा वह जाएगा इनमबर हो जाएगा फत्वा ए जहां जारा ठीक है ध्यान दीजिए को कोईश्टन कि जो एंसर वह थोड़ी टप है तो आप लोग को माइंड में आप लोग इसे सेट कर लीजेगा ठीक है अदर्वाइज आप डोट डाउन क कर सकते हैं अग्ला क्वेसश्ट अपढ़ते हैं अग्ला कुषिचन क्या लिखिर अ से कौन दिली सलतनत सलतन तकर और निजामansa से जुड़ा था नमबर एक है इसामी, B नमबर सेक रिजाकुला, C नमबर अमीर कुस्रो और D नमबर है बरणी तो इस कुश्चें के जो राइट एंसर हो जाएगा, वो हो जाएगा, D नमबर बरणी, ठीक है, ध्यान दिजीएगा अगले कुश्चें की बात करते हैं, कहिरा है कि रहला का लेखक कौन है, नमबर एक है, अल, बरुनी, B नमबर है इबन, मसूदी, C नमबर है इबन, बतूता, और D नमबर है, मारको, पोलो तो इस question है कि जो right answer हो जाएगा वो हो जाएगा C number इबन बतूता ठीक है बतूता C number अगले question के बात करते हैं कौन सा question है लिखा है कि राज तरंगिनी का लेखक कौन है आपसे ने के बिलहड महा नामा मंदन मिस्र और D number है कलहड राइट एंसर इसका हो जाएगा D number कलहड अगला question अमीर खुसरो किसका समा कालीन था नमबर एक अलाउद्दीन खिल जी का गयाशुर्दीन का बलबन का इन में से कोई नहीं तो बहुत important question है इसका answer आपको जानना बहुत ही जरूरी है तो question का right answer हो जाएगा C number बलबन कि अगला question है कि अलबरूनी कहां का रहने वाला था दिल्ली का गजनी का रवीबा का फरगना का तो इस question का right answer हो जाएगा वो जो अलबरूनी था वो रवीबा का रहने वाला था right answer से नमबर हो जाएगा सो दोस्तों आज की सीरीज में बस मैंने पंद्रह question include की हैं जो कि important है तो आप ये पंद्रह question आप अगर exam में पढ़के जाते हैं तो इसमें से कुछ ना question आप कुछ ना कुछ question आपको जरूर exam में देखने को मिलेंगे क्योंकि मैंने experience किया इसलिए मैं आप तक share करना हूँ ये बाते ठीक है और मैं आपको बता दू अगर आपका कोई question है कोई सुझाओ है अगर किसी भी subject का आपको model पेपर question पेपर चाहिए तो basic comment करके कि आप बताया करिए उस पर भी वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा उस पर research करूंगा question ढूंगा उसके बाद आप तक provide करूंगा ठीक है और जिन छात्रों को मैं आपको बता दूँ कि जिन छात्रों को special class चाहिए यानि की पूरी question answer की book चाहिए वो comment section में ज़रूर बताएंगे उसके लिए मैं पूरी मेहनत से तयार करूंगा ठीक है और वो important question मैं आप तक provide करूंगा अगर आपके ज्यादा comment आते हैं फिरहाल आज किस वीडियो में ब